प्रिये दोस्तों, प्रभु ये इशु के नाम में नमस्कार, शास्त्री जानसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ. शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवन सहज भाशा में प्रवचन के लिए जग्त प्रसिद्ध हैं. उनका कोई भी प्रवचन आप से छूट न जाए उसके लिए इस पाठ़े माला को सबस्क्राइब कर लें. इस वीडियो के नीचे एक सबस्क्राइब बटन दिखता है. पहले उसे क्लिक कर दें. उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें. बस हूग गया काम. अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी. आते हैं तब लेफ्ट हैंड बाई और जाना है. लेकिन इवन लेफ्ट हैंड जब अपन ड्राइब करते हैं उस समय यदि एक बहुत ही जटिल कॉम्प्लेक्स चोराहे पर पहुंच जाएं जहां एक सड़ा उदर जा रही है एक उदर एक इदर तो पहली बार जो उस चोराहे पर आया है अच्छे से अच्छा ड्राइवर भी कुछ ठंड के लिए डिसाइड नहीं कर पाता है कि किस दिशा में जाना है. मेरे और आपके जीवन की यही स्थिती है कि कुछ ठंड के लिए जीवन में जब बहुत निरने लेने की घड़ी आती है तब उस समय हो सकता है कि हमको एकदम से समझ में ना आए कि हमें क्या करना है. यह समस्या और जटिल तब हो जाती है जब लेफ्ट हैंड ड्राइव वाले किसी देश से हम रैट हैंड ड्राइव वाले देश में चले जाते हैं. उदाहरिन के लिए खाड़ी में जो देश हैं जैसे दुबाई वगरा वहां राइट हैं में गाड़ी चलाते हैं वहां ड्राइवर का जो स्टीरिंग वील अपने हिंदुस्तान में स्टीरिंग वील राइट साइट में होता है गाड़ी में अपने को कुछ समझ में नहीं आता है कि अब किस तिशा में जाना है। मुझे याद है आज भी जब मैं कॉलेज में पढ़ता था तो उस समय अमरीका से लोग हमारे शहर ग्वालियर में टूर के लिए आते थे क्योंकि ग्वालियर बहुत एतिहासिक नगरी है। तो एक बार मैं ऐसे ही खड़ा हुआ था गाड़ी आई और जैसा मैंने कहा वैसा बहुत ही जटिल एक चौरहा था अमरीकी ड्राइवर को समझ में ना आए कि किस तिशा में जाना है वो गलत दिशा में पलट गया। प्रभु की देया से थोड़ी बहुत काम चला हुँ अंग्रे जी जानता था मैं महीं खड़ा हुआ था पलटने के कारण उसकी गाड़ी की स्पीड कम हो गए मैंने कहा जेंडिलमेन रुख जाईए ये लेफ्ट हैंड ड्राइव है और आप राइट हैंड ड्राइव के हिस इसलिए थोड़ा सा ऐसा ऐसा करके ऐसे निकाल लीजे वो घटना में कभी नहीं भूला इसका एक कारण है मैं और आप जब प्रभु ईशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन कर लेते हैं तो उसके पहले हम जिस रास्ते पर चल रहे थे उस रास्ते के नियमालग है और जब हम एक बार प्रभु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन कर लेते हैं तब जिस रास्ते पर चलते हैं उस रास्ते के नियमालग है दोनों एक नहीं है संसार का जो सोचने का तरीका है वो प्रभु के वचन में जो सोचने का तरीका या चलने का तरीका बताया गया है उ जैसा मैंने कहा एक तो बहुत ही complex या जटिल चोराहा हो तो ऐसी अच्छे अच्छों को समझ में नहीं आता कि अब क्या जाना है उसके साथ साथ एक नियम का पालन करने वाले कल को एकदम दूसरे उसके विपरीत नियम का पालन भी करना हो और उसके साथ साथ एक जटिल या complex चोराहे पर पहुँच जाते हैं तो हमारी हलत बड़ी खराब हो जाती है इस बात को अपन सब जानते हैं इस कारण जिन्नों ने भी प्रभु ईशु को मुक्तिदाता के ग्रूप में ग्रंड किया है उन सब के लिए दो बातें जरूरी है पहली बात हमको ये अच्छी तरह से समझ लेनी चाहिए कि मनश्य अपनी बुद्धी से जो भी सर्वोतम चाल चलन के बारे में सोच सकता है उसमें और प्रभु के वचन में जमीन आसमान का फरक है और इस कारण हर नए विश्वासी को या हर उस व्यक्ति को जिसने प्रभु को नया नया ग्रहंड किया है उसको वो जो नया रास्ता है उसे सीखने की कोशिश करनी चाहिए दूसरी बात ना के विल उस रास्ते को सीखना है उस रास्ते के जो नियम और काइदे हैं उन नियम और काइदों को अच्छी तरह से सीखना जिरूरी है प्रभु के बचन में जो 66 चोटे-चोटे ग्रंथ हैं इन में रोमियो नाम के ग्रंथ एक्चली रोम शहर के विश्वासियों को प्रभु की आत्मा ने ये जो इंस्ट्रक्शन्स हैं ये शिट्षाइं भेजी थी तो रोम में रहने वाले को रोमी लोग कहा जाता है जैसे भारत में रहने वाले को हिंदुस्तान में रहने वाले को हिंदुस्तानी कहा जाता है उसी तरह से रोम में रहने वाले को रोमी कहा जाता है और हिंदुस्तानी को जब लिखा जाता है तो हिंदुस्तानियों के नाम प हैं पूरा नाम रोमियों के नाम पॉलोस प्रेरित की पत्री पॉलोस प्रभु ईशु के द्वारा भेजे गए चुने गए भेजे चुने गए नियुक्त के भेजे गए एक महान टीचर थे उन्होंने इस ग्रंथ में मेरे और आपके आत्मिक जीवन की जो मूल भूत बाते है मतलब प्रभु का रास्ता क्या है उस रास्ते के नियम क्या है और जब हमको निरने लेना है तब हमको क्या निरने लेना है ये सारी बातें बहुत ही काएदे से बहुत ही सिस्टेमेटिक लिए क्रमीकृत तरीके से बताया है इसलिए प्रभु ने मदद की तो हम इस पुस्त प्रभु उस मनिश के लिए क्या करने के लिए तैयार है स्वाबाविक है कि जब मनिष विनाश के रास्ते पर चल रहा है यदि वो पलट कर ये देखे कि प्रभू मेरे लिए क्या करना चाहते हैं तो वो ये पाईगा कि प्रभू मुझे विनाश से बचा कर मुझे एक नए जीवन देना चाहते हैं ये बात इस उस्तक के तीसरे portion में हम देखते हैं अगले हिस्से में हम देखते हैं कि जो प्रभु से इस तरह का एक नए जीवन मिल जाता है, मुक्ती मिल जाती है जब हम एक नए रास्ते पर चलने लगते हैं तो वो रास्ता क्या है उस रास्ते पर हमारा चाल चलन कैसा होना चाहिए और उस रास्ते पर चलने के लिए किस तरह की training या practice हमको चाहिए आप में से जो लोग four wheeler drive करते हैं वो लोग इस बात को जानते हैं कि कि किसी driving institute में चले जाईए तो वो training देने वाला क्या करता है कार में चार लोगों को बैठा लेता है चार लोगों में से एक-एक को दस-दस मिनित देता है driving के लिए इस तरह से दो हफ़ते आपकी training होती है मतलब दो हफ़ते में कुल मिला कर 12 दिन जादा से जादा आपकी training होती है वैसे कोई भी driving institute हर दिन training नहीं देता मानली जे हर दिन देता है तो भी जो है 6 और 6 12 दिन 12 दिन मतलब कुल मिलाकर 120 मिनिट प्रती दिन 10 मिनिट के एसाब से 120 मिनिट आपको ट्रेइनिंग देता है और उसके बाद कहता है कि भाईया तुमारी होगे ट्रेइनिंग और उसकी जान पैचान होते हैं वो आपको license दिला देता है लेकिन हमें ये बात अच्छे तरफ से समझनी चाहिए कि सड़क पर गाड़ी चलना आसान काम नहीं है नियम अलग है लोगों का चलने का तरीका अलग है और अलग-अलग तरह के लोग अलग-अलग तरीक ऐसे चलाते हैं कुछ डर डर के चलाते हैं कुछ को लगता है कि अरे ये तो अपनी सड़क है अपनी खरीदी ही सड़क है इसलिए सब अट जाएं शाहनशा आ रहे हैं सब लोग सड़क से अट जाएं दो-चार ऐसे होते हैं जो बीबी से जगड के आए होते हैं तो वो तो ये देख रहे हैं कि किसको टकर वारी जाएं ऐसे पचास प्रकार के लोगों के बीच में अपने को गाड़ी चलानी होती है तो बड़ी विकट स्तिती होती है मेरे साथे दो लफडे और थे जब मैंने ड्राइविंग सीखा तो मेरी उमर हो चुकी थी पचास पचास पे भला कोई ड्राइविंग सीखता है और उसके साथ-साथ मैं जो दवाएं खाता हूँ तो उसके करेंट मसल्स पे प्रॉपर कंड्रोल नहीं तीसरी समस्या यह है कि बच्पन में ही एक आँख की नजर कमजोर है एक आँख से काम चलाना पड़ता है लोग जिनकी दो-दो अच्छी आँख हैं वो सही देख नहीं पाते तो एक जिसकी एक नजर एक आँख की नजर कमजोर है वो क्या करेगा तो मैं ड्राइविंग इंस्टिटूट में गया तीसरे दिन मेरा इंस्ट्रक्टर था उसने हाथ जोड लिए कि भाईया आप नहीं सीख सकते और आपने इतना पैसा जमा किया है वो चार गुना मापस करने को तयार हो गया कि आप हमारा पिंड छोड़ दे मेरे एक दोस्त ने जो मुझसे जूनियर था वो बला कि बड़े भीया आप बिलकुल नहीं डरें मैं आपको ट्रेनिंग दूँगा ड्राइविंग इंस्टिटूट वाला आपको 120 मिनिट ट्रेनिंग देता है और एक नया ड्राइवर इसे 120 मिनिट में ज्यादा से ज्यादा 50 या 60 किलोमितर चला पाता है कुछ लोग उतना भी नहीं चला पाते हैं मैं आपको ट्रेनिंग दूँगा बाकायदा उसने मुझसे एक सेकंड हैं गाड़ी खरीदवाई मेरे साथ बैठ कर रोज शाम को ऐसी ट्रेनिंग देता था कि कई बार रो ना आ जाता था जहां 50 या 60 किलोमितर की ट्रेनिंग दी जाती है और कहते हैं कि जाके लाइसन्स ले लो उसने मुझे 1000 किलोमितर अपने साथ ड्राइव करवाया और वो भी ऐसे ऐसे रास्ते कि जहां शैतान भी गाड़ी चलाना जाए उससे डर जाए ऐसे रास्ते पर वो मुझे ले गए और ऐसा जोर से डांटता था मुझसे छोटा था कि अभी क्यों हाथ छोड़ा इधर हाथ क्यों किया और मर जाते तो क्या करते अपन दोनों मर जाते लेकिन जब एक हजार किलोमेटर की ट्रेनिंग हो गई तो उसने का कि आप जाईए आप और बाकाइदा आप टेस्ट दीजे तो पतन देटा डिस्ट्रिक जहां पे टेस्ट होता है वहाँ अच्छे अच्छों के पसीने छूट जाते हैं तो शुरू में लगबख बीस लोग टेस्ट हुआ बीसों को रिजेक्ट कर दिया और जब इकी स्वा मैं डरते डरते गया तो वहाँ एक बहुत ताज्युक की बात हुई डरते डरते गया एक बार में मेरा जो टेस्ट है उसमें मैं इतना पर्फेक्ट निकला कि उस दिन जो लगबख सवा सो लोग थे जब मैं आया तो ऐसी ताली वेजी मुझे लगाया कि शैद ओलिम्पिक का कोई फस प्राइज आप में आ गया है क्या कारेंड है ट्रेनिंग जो जानता था कि मैं कमजोर हूं उसने मुझे जम के ट्रेनिंग इसी तरह से इस संसार में मैं और आप इस नश्वर शरीर में जीवन बिता रहे हैं इस नश्वर शरीर के साथ एक परेशानी और है वो यह है कि हमारे अंदर पाप स्वभाव बसा हुआ है उसको लेकर हम पैदा होते हैं बच्चा जब उसको भूक लगती है तो रोता है और जब उसको लगता है कि मा को आने में देर होती है तो पूरी तरह से रोता है ना सबने सुना होगा मैंने भी दो बच्चे पा ले हैं और उसके बाद मान लीजे कि उसने थोड़ा सा कपड़ा गीला कर दिया मा को आने में देर हुई तो वो तो आस्मान सर पे उठा लेता है कौन सिखाता है उसको यह स जब वो और थोड़ा बड़ा हो जाता है तो बहुत सारे गलत काम करता है कौन सिखाता है रोमियों की पत्री पहले अध्याए में हम इसका उत्तर देखते हैं रोमियों की पत्री पहला अध्याए हमको ये बताता है कि हम क्या है जैसा मैंने बताया रूमियों की पत्री पहले हमको बताता है कि हम क्या है क्या बन गए उसका क्या फल होगा प्रभू उस फल से बचाने के लिए क्या करते हैं और जब हम प्रभू के द्वारा दिये गए उस रास्ते पर चलते हैं तब हमारे जीवन में क्या हो जाता है और यदि ऐसा हो जाता है तो उसके बाद हमारा चाल चलन कैसा होना चाहिए और इस चाल चलन के नियम, कानून, काईदे क्या है पहले अध्याई के अठारवे पत्मे हम पढ़ते हैं प्रभू का क्रोध तो उन लोगों के अभक्ति और अधर्म पर स्वर्ग से प्रगट होता है जो लोग मेरे साथ बाइबल पढ़ते जा रहे हैं वो लोग ध्यान देंगे कि इदर उदर कुछ शब्दों को मैं सरल करके आपके सामने पढ़ रहा हूँ उसके पीछे कारण है हमारा लेक्ष प्रभू के वचन को स्पष्ट वीती से समझना है ये जिस मूरी भाषा में लिखा गया था युनाईनी भाषा मैंने सालों साल जब मैं कॉलेज में था उसका अध्यान किया है उस आधार पर मैं कुछ portions को सरल करके आपके सामने पढ़ रहा हूँ क्यों जैसा मैंने बता है हमारा लेक्ष अच्छी तरह से समझना है जो किसके विरुद्ध प्रभू का प्रभू का क्रोत प्रगट होता है जो सत्य को अधर्म से दबाए रखते हैं सत्य को अधर्म से दबाए रखने का क्या मतलब है जो जान बूझ कर सच्चाई को छुपा कर रखता है ऐसा हो सकता है क्या कि हम जान बूझ कर सच्चाई को छुपाएं अरे कोई भी आदमी जानता है कि जीवन में हमने ऐसे पचासों आउसर देखे हैं जहां सच्चाई कुछ और है और लोग उसको छुपा कर रखते हैं एक सीधा सादा सा उदाहरन देता हूँ आजकल सरकार ने उस पे पाबंदी लगा दी है लेकिन आज से कम से कम माने लिजे 5-10 साल पहले की घटना ये दि आप हो आपको याद हो तो चार मीनार नाम का सिगरेट उसका एड़र्टाइजमेन साड़क पे जहां भी जब बड़े बड़े एड़र्टाइजमेन लगे रहते थे जहां लिखा था कि धुए के एक कश में मुझे जो आराम मिलता है वो इस दुनिया में कहीं नहीं मिलता है दुए के एक कश में आराम मिलता है क्या मिलता है इसलिए तो लोग स्मोक करते हैं ठंड के समय चाई पीए तो गर्मी मिलती है क्या मिलती है इसलिए तो चाई पीते हैं तो दुए के एक कश लेता है तो लोगों को आराम मिलता है इसलिए तो वो बेचते हैं लेकिन सवाल यह है कि दुए के एक कश से सिर्फ आराम मिलता है या और कुछ भी मिलता है आज दुनिया में सबसे ज़्यादा फेंफडे का कैंसर गले का कैंसर हिंदुस्तान में होता है कहां से आता है धुए से तंबाकू से तो जो उस विज्यापन को लिख रहा है कि धुए के एक कश में मज़ा आ गया वो आपको सचाई का सरुर एक हिस्सा बताता है उसके 90 प् आपको बिना किसी कोशिश के फेवरे का कैंसर भी देता है, गले का कैंसर भी देता है, कल को यहाँ सड जाएगा, कीड़े निकलेंगे। मैंने देखा है इस तरह के लोगों को, जिनके पूरा सड चुका है, कीड़े निकलते हैं। मुझे किसी ने फोटो देजी थी, की भाईया इसके लिए प्रार्तना करना, मैंने एक नजर पूरी तरह से देखने पाए, फोटो को इम्मीडिटली कंप्यूटर से मिटा दिया और बोला, की बिना देकी हम प्रार्तना कर लेंगे, क्योंकि देखने के बाद कम से कम छे महीने मैं खाना नहीं खा पाऊंगा, तो जो विज्यापन आपको बताता है कि एक कश में आराम मिलेगा, वो नब्बे प्रतिशत सच्चाई या हकीकत को छुपाता है, कि तुम मर जाओगे, इतना ही नहीं तुम जब धूमरपान करोगे, तो तुमारे पास अगल बगल में तुम प्रतिशत सच्चाई को छुपा देते हैं, मेरे प्रीय भाई और बेहनों, ये मनिश का स्वभाव है, कि वो पूर्ण सच्चाई को लोगों के सामने नहीं आने देता, बलकि आधर्म से उसको छुपा कर रखता है, यदि आपको मालूम है कि एक पर्टिकुलर प्रडक्ट के उपयोग से, उसका उपयोग करने वाले निश्चित रूप से मर जाएगा, और यदि उस जानकरी को आप छुपा कर रखते हैं, तो यह धर्म है यह अधर्म है, अधर्म है, तो सच्चाई को वो अधर्म से छुपा कर रखता है, प्रभु का वचन क्या कहता है, कि प्रभु का क्रोध इस संसार में सब के विरुद भढ़कता है, जो अधर्म के द्वारा सच्चाई को छुपा कर रखते हैं क्यों लोग ऐसा क्यों करते हैं आगे जब हम पढ़ेंगे तो देखिए उन्नीस्वे पद में हम देखते हैं प्रभु के विशे का ज्यान उनके मनों में प्रगट है क्योंकि प्रभु को भी अच्छर अभ्यास हो गया है जो जानता है कि मेरे नाम फलाना है जो जानता है कि भूग के समय खाना है और कपड़े पहनना है प्यास के समय पानी पीना है नौकरी करनी है वो अभ्यक्ति इस बात को भी जानता है कि इतना बड़ा संसार और इस संसार की इतनी जटल बात बाते अपने आप नहीं हो सकती हैं कोई भी आदमी जो इस विश्व को देखता है वो इस बात को समझ सकता है कि इस विश्व की रचना एक ऐसे व्यक्ति ने की है जो इस विश्व से बहुत उपर है बहुत बड़ा है हम सब इस बात को जानते हैं कि घड़ी खोल दें तो घड़ी के अंदर कितने सारे पहिये कॉम्पलेक्स जटिल पहिये घूम रहे होते हैं जितनी महंगी घड़ी आप खरी देंगे वो घड़ी उतनी ही accurate सही सही समय देती है कैसे देती है पिछले 600 साल से इस विशे की उपर research चल रहा है कि किस तरह से घड़ी के समय को accurate किया जाए और इस कारेंट जितनी ज़्यादा accurate घड़ी आप खरी देंगे उसके अंदर उतने ही ज़्यादा गोल घूमने वाले पहिये और gear आपको नजर आएंगे उतने ही ज़्यादा polish किये हुए उतने ही ज़्यादा accurate अच्छा आप जराए एक बात बताईए कि घड़ी अपने आप हो जाती है क्या नहीं पहले design करना पड़ता है और मैं आपको बता दूँ घड़ी का design उसके लिए जिस घणित का उपयोग हो जाता है अच्छे अच्छों के पसीने चूट जाते हैं ग्यारंटी मानिये मैं higher maths का विद्यारती हूँ मुझसे यह दि कहे कि भीया घड़ी का design करो तो मैं कहूंगा कि मैं कोई बड़ा काम कर लूँगा लेकिन ये चोटा काम मेरे वश्का नहीं है इतना जटिल होता है अच्छा मान लीजे कि वो सारे पार्ट आपको मिल जाते हैं और वो सारे पार्ट अपने घड़े में डालके घड़े को हिलाते रहें तो अपने आप जोड़ जाएंगे क्या जोड़ नहीं जाएंगे बलकि पार्ट टूट और जाएंगे जब हम किसी जटिल यंत्र को देखते हैं तब इस बात को अच्छे तरह से जानते हैं कि इसके पीछे एक अति विशाल बुद्धी ने काम किया है और सिर्फ बुद्धी ने काम नहीं किया है बुद्धी के कारेंट उस मशीन को डिजाइन करके उसको एक-एक करके जोड़ा गया है उसी तरह से जब हम इस विश्व को देखते हैं इस विश्व में जो संतुलन है उसको देखते हैं तब हमको ये बात अच्छे तरह से बिना बताए समझ में आ जाती है कि इसके पीछे सर्वे सर्वा सर्वे शक्तिमान प्रभु की शक्ति है एक सरल सी बात बताऊं अपन सब घड़ी का उपयोग करते हैं घड़ी का टाइम आप कभी किसी चीज से मिलान करते हैं क्या जी हां मैं तो मोबाइल के टाइम से मिलान करता हूं क्योंकि मेरी घड़ी वो बीच-बीच में सुस्थ हो जाती है, तो यदि उस टाइम के अनसार चलूं, तो लेने के देने पड़ सकते हैं, रेल-गाड़ी पांच बज़े चूट गई, और आपकी गड़ी अभी बता रहे हैं, कि पांच बजने में आदे गंडे का देर है, अच्छा, मॉबाइल का टेम, वो अपने आप हो जाता है, कि जी नहीं, उसका मिलान होता है इंडियन स्टेंडर्ड टेम से, अच्छा, इंडियन स्टेंडर्ड टेम अपने आप हो जाता है, कि जी नहीं, उसका मिलान होता है अटमिक लॉक से, यह atomic clock क्या चीज है इस विश्व में प्रभू ने जो परवाणों रखे हुए हैं उन परवाणों से समय का मिलान किया जाता है आप कहेंगे कि atomic clock तो अभी 10-20 साल पहले आया जी 40-50-60 साल पहले आया तो उसके पहले किस चीज से मिलान करते थे सूर्य का जो सूरी की जो परिक्रमा है रुट्फी की जो परिक्रमा इं चीजों से मिलान किया जाता था तो जब ये घड़ी अपने आप नहीं आती बलकि इसके पीछे एक यक्ति का हाथ है उसकी बुद्धी है उसका कार्य है तो ये विश्व जो इतना जटिल यंत्र है ये अपने आप हो गया क्या जी नहीं इसके पीछे प्रभू की बुद्धी है प्रभू की शक्ति है ये है प्रभू के वचन के कहने का मतलब की प्रभू के अन देखे गुर्ण बीस्वापत प्रभू के अन देखे गुर्ण मतलब प्रभू की सनात इंसामर्थ प्रभू के कामों के द्वारा देखने में आती है जो विव्यक्ति इमानदारी से इस विश्व को देखता है उसको ये मानना पड़ेगा कि ये विश्व अपने आप नहीं आया है इस विश्व की रचना सर्विशक्तिमान प्रभू ने की है ठीक है इतनी बात तो हरेक को समझ में आ जाती है जब ये बात हमको समझ में आ जाती है तो हमारे मन में क्या होना चाहिए जब ये बात समझ में आ जाती है कि सर्विशक्तिमान प्रभू ने इस विश्व की इस रिष्टी की है तो उस सर्वे शक्तिमान के सामने साश्टांग गिरके उस सर्वे शक्तिमान का आदर उस सर्वे शक्तिमान की प्रशन सा और स्तुती करना हमारे लिए जिरूरी है लेकिन ऐसा होता है क्या जी नहीं प्रभु के वचन में क्या लिखा है आगे हम पढ़ते हैं 21 पत्मे इस कारण प्रभू को जानने पर भी उन्होंने प्रभू के योग्य बढ़ाई और धन्यवाद मतलब प्रभू की स्तूती नहीं की लेकिन व्यर्थ विचार करने लगे उनका निर्बुद्धी मन अंधेरा हो गया इसका क्या मतलब है इसका मतलब यह है कि मनश को प्र आपको समझ सके कि सर्व ज्यानी सर्विशक्तिमान प्रभू ने इस विश्व की स्रिष्टी की है इस बापको जब मनश समझ जाता है तो उसके बाद उसकी जिम्मेदारी है कि वो सर्विशक्तिमान के सामने साष्टांगर कर प्रणाम करे लेकिन प्रभू का वच्चन कहता है कि मनिश ऐसा करने के बदले प्रभु के विरुद्ध हो गया है उसका रिजल्ट क्या है देखे 22 और 22 में अपने आप को बुद्धिमान जता कर मूर्ख बन गए मतलब ये सब जानने के बाद में कई लोगों को ऐसा करता है तो वो मूर्ख बन जाता है उसका रिजल्ट देखिए ये है आज मैं आपको जो मुख्य बात बताना चाहता हूं 23 पत्मे अविनाशी प्रभु को या प्रभु की महिमा को नाश्वान मनिश्य पक्षियों चौपायों रेंगने वाले जिन्तों की मूरत की समानता में बदल दिया है मनिश्य जन्व से ही मूर्थी पूज़क है कोई भी मूर्थी क्यों नहों एक मूर्थी प्रभु को प्रदरशित कर सकती है क्या जी नहीं यदि मान लीजिए कि कल को हम यहाँ प्रभु ईशु की एक मूर्ति लाकर रख देते हैं और जब आप शाम की सभा के लिए आते हैं तो उस मूर्ति को देखकर उसके सामने घुटने टेक कर है प्रभु आज तो बच गए आपके दर्शन हो गए उस मूर्ति से बोलें सही होगा क्या जी नहीं बिल्कुल नहीं प्रभु प्रसन्य नहीं होंगे सबसे पहले सजा किसे मिलेगी मुझे इसलिए कि जो सर्वशक्तिमान और सर्विव्यापी है उसको मैंने एक मनिश की मूर्ति के रूप में बदल कर यहां लाकर रख दिया ऐसा करना गलत होगा और उस मूर्ति से जाकर प्रभु ये इशु की प्रतिमा क्यों नहो प्रभु ये इशु का चित्र क्यों नहो जाकर उससे याचना करना गलत होगा इसलिए कि प्रभु सर्वश्य व्यापी है जो सर्वे व्याप्त ही मतलब जो सब जगे व्याप्त है उसको एक मनिश की रूप में मनिश की प्रतिमा की रूप में कन्वर्ट करके आराधना के लिए सामने लाकर रखना गलत है लेकिन जैसा मैंने आपको बताया मनिश की आदत है कि सर्वे शक्तिमान प्रभू को मन ही मन देखने के बदले वो उसको कोई न कोई रूप देना चाहता है आज से कुछ साल पहले ग्वालियर शहर में वहाँ हर साल जो बड़ा मेला लगता है उस मेले में हम लोग हर साल बाइबल साहिप के नाम से एक दुकान डालते थे तो एक दिन एक मेहने का मेला होता है तो एक शाम को एक दम से एक यंग दमपती आए मुझे लगता है कि वो लड़का 24 का होगा लड़की 22 की होगी वो बोले अंकल जी प्रभू इशु के कोई चित्र है क्या जिसको हम माला में डालके चले फिरे मैंने का माला में डालके चले फिरे काहे को तो बोले अंकल जी जिस दिन हमारी शादी हुई थी उस दिन हमने तै किया था कि हम प्रभु की निकटा में जीवन बिताएंगे तो इसलिए प्रभु का एक चित्र मिल जाए तो उसको टांगेंगे तो हमारे दिल के पास रहेगा अच्छा मैंने का कि बड़ी अच्छी बात है बड़ी अच्छी इच्छा है कि प्रभू तुमारे दिल के पास रहे लेकिन एक बात तुम जानते हो क्या प्रभू ने स्वयम कहा था कि मैं तुमारे मन में वास करूँगा पढ़ा है क्या तुमने हाँ हाँ वो बोले कि हाँ हाँ पढ़ाते तो मैंने कहा कि जब वो तुम्हेरे दिल के अंदर वास करते हैं तो कहे को खामो खाँ गले पे टांग के फिर रहे हो दूसरी बात मैंने उनसे पूछा कि तुम किस प्रभु में विश्वास रखते हो मनिश के द्वारा बनाए हुए प्रभू में जिस प्रभू ने इस संसार की स्रिष्टी की है और जो सर्विव्यापी है तो थोड़ी देर तो वो चकरा गए फिर वो बोले कि अंक्onton जी प्रभौ तो सर्विव्यापी है और हम तो सर्विव्यापी प्रभौ में विश्वास करते हैं मैंने का कि सर्विव्यापी को चार मीलीमीटर की चित्र में तुम बदल के टांगना चाहते हो जब तुमने टांगा तब टांग गया जब उठाकर उधर खील पर डाल दिया तो वहाँ डल गया वो सर्विव्यापी है क्या तो काफी देर सोचने के बाद वो बोले कि अंकल जी आज पहली बार आँखे खुली है तो मैंने का कि अच्छा आप खुल गई है तो एक बात और अब कान भी खोल देते हैं तुमारा एक बात और सुन लो तुमारे मन में प्रभू का वास वाकई में है क्या इस बात का यकीन कर लो और जो प्रभू तुमारे मन में वास करते हैं उस अद्रिश्य सर्विव्यापी प्रभू की आरादना शुरू करो बड़ी खुशी खुशी वो लोग बीच मुन के चेहरा उतर गया था जब मैंने उनसे बिलकुल ऐसे एकदम से दो टूप बात कही लेकिन उसके बाद खुशी खुशी वहाँ से चले गए और नए दमपती थे तो महीने वर में 4-6 चकर मेले में उनके लग गए लेकिन हर बार आकर उन्हाने मुझसे मुलाकात की हर बार उन्हाने पूछा कि उनके लिए कोई किताब है क्या हर बार वो किताबे खरीद के ले गए और उनके आत्मिक जिवन में बहुत बदलाव आया मैनिश्य सर्विव्याती ईश्वर को किसी ना किसी रूप में बदल कर किसी ना किसी चित्र में बदल कर किसी ना किसी प्रतिमा में बदल कर उसको देखकर उसकी आराधना करना चाता है आज इस सभा में आप जो आए हैं यहां पर प्रभु ईशु का चित्र नहीं है क्यों नहीं है? इसलिए कि प्रभु को एक चित्र में बांदा नहीं जा सकता है प्रभु की कोई प्रतिमा यहां नहीं है क्यों? इसलिए कि प्रभु को किसी प्रतिमा में नहीं बदला जा सकता इवन यहां पर कोई सूली नहीं है सूली हो तो कुछ अंजान लोग हो सकता है सूली के सामने गुटने टेके ए प्रभु आपके दर्शिन हो गए सूली कोई प्रभु थोड़ी है रोमियों की पत्री पहला अध्याय हमको ये बात याद दिलाती है कि मनिश्य यिश्वर को छोड़ कर कुछ भी मिलजे उसकी आरादना के लिए तयार है सच्चे यिश्वर को छोड़ कर किसी भी चीच की आरादना के लिए तयार है क्यों तैयार है इसलिए कि उसके मन में पाप का सुभाव है पाप का सुभाव क्यों है इसलिए कि ईश्वर से उसने जबरदस्ती बलवा किया है आप कहेंगे शास्त्री सर मैंने तो बलवा नहीं किया अरे छोड़िये मैं चार बात आप से पूछूंगा तब आप कहेंगे कि छोड़ दीजिए, शास्त्री सर प्रश्न पूछना बंग कर दीजिए, हम में से हरेक्य मन में इश्वर के प्रती, इश्वर के विरुद बलवा है, ये आज से 6000 साल पहले, इश्वर के विरुद जो बलवा है, जो rebellion है, ये स्टार्ट हुआ था, अदन की वाटिका में, आज त जिसमें सर्वो तंफूल, सर्वो तंफल, जितना चाहे प्रचुर मात्रा में उपलब्द था, प्रभू ने का, ये सब मैंने तुम्हारे लिए बनाया है, और प्रभू ने देखकर बोला, अच्छा है, देखिए, जब कोई वेक्ति अच्छा है, बोलता है, तो वो अपने स्टैंडर्ड की हिसाब से बोलता है, आप, मान लीजे, आपके बच्चे ने फिजिक्स में पेपर दिया है, तो आप तो ही कहेंगे, शास्त्री सर्व बच्चों ने बहुत काम किया है, उसने पेपर दे दिया है, मैं फिजिक्स के अध्यापक की हिसाब से उसको तो मेरा क्या जवाब होगा, मैं सर पीट लूगा, यह अच्चा है, यह तो पास भी नहीं हो सकता है, हर एक का नापने का मात दंडलग होता है, छे हजार साल पहले प्रभू ने अपनी सृष्टी अधन की वाटिका को भी देख कर बना, अच्छा है, इस विश्व के सृष् जोड़े को रखा था, आदम और हुआ, जो प्रभू की शरण में रोज जाते थे, जिन से प्रभू रोजवारता लाब करते थे, उन लोगों ने क्या किया, जान बूच कर प्रभू के साथ बलवा किया, वर्जित फल खाया, प्रभू के विरुद बलवा किया, प्रभू से दूर हो गए, हम सब उनी के बच्चे हैं, और इस कारण जन से हमारे अंदर प्रभू के विरुद वो बलवे की भावना, वो रिबलियन है, इस कारण, हम जब इस विश्व को देखते हैं, तब हम जानते हैं कि इस विश्व की रचना, एक सर्वशक्तिमान, सर्वज्यानी इश्वर ने की है, जो की सर्वेश्वर है और सर्विव्यापी है सब जगह है, लेकिन हमारी इच्छा होती है कि शास्त्री सर एक जरासा चित्र दे दीजे, उसका हम गले में टांगते फिरेंगे, मतलब आप सर्वेशक्तिमान इश्वर को एक ऐसी चीज में बदलना चाते जिसको जब इच्छा हुई टांग लिया और जब इच्छा हुई उधर टांग लिया, ये है जो प्रभु का वचन पहली बात, रोमियों की पत्री जो मनुश के बारे में पहली बात बताती है कि सच्चे ईश्वर को जानने के बावजूद मनुश अपने बलवे के कारेंट सच्चे ईश्वर को सच्चा ईश्वर समझ कर ईश्वर की आरादना करने के बदले अपने मन माने चीजों के रूप में बदल रहा है, इसका रिजल्ट क्या है, आगे जब हम प्रभु के वचन को पढ़ते हैं, तब वहां लिखा है कि प्रभु ने भी उनको छोड़ दिया मनिश को उसकी बुद्धी पर छोड़ दिया, जिसे कि वो अपने जीवन को बरबाद कर दे, आज से 2000 साल पहले प्रभु इश्व ने अपने दर्शकों को एक कहानी सुनाई थी, एक बहुत धनी पिता थे, बहुत ही धनी, उनके दो बच्चे थे, छोटे बच्चे, उस घर में सब कुछ था, धन, संपती, दास, दासी, किसी चीज की कमी नहीं थी, लेकिन छोटे को लगा, एक बात की कमी है, क्या, इस घर में कुछ नियम और काइदे हैं, मुझे उन नियम और काइदों का पालन करना पड़ता है, इस कारण मुझे आजादी नहीं मिल रही है, तो एक दिन वो पिताजी से बोला कि, पिताजी, संपती में मेरा जो हिस्सा है, वो मुझे दे दीजे, संपती में उसका क्या हिस्सा, उसके बाप ने मेहनत की थी, संपती उसके बाप की थी, हाँ, उसने फादर की मदद जरूर की होगी, लेकिन कमाई तो उसके फादर की थी, बुद्धी उसके फादर थी, व्यापवर उसके फादर का था, कैसी धृष्टता उसने अपने पिताजी से की, और मैं आपको याद दिलेना चाहता हूँ, आज से दो हजार साल पहले का जो समाज था, उसमें पिता से यदी संपती का हिसाप मांग रहे हैं, तो कहने का मतलब यह है कि अब आपके जाने का टाइम हो गया है, पिता जी ने क्या किया, वो स्नेह महीं करना महीं पिता, जो अपने बच्चों के सुभाव को, अपने बच्चों के दिल को जानता था, उसने तुरंत अपनी जो विशाल समकृती थी, उसमें से एक बहुत बड़ा टुकड़ काट कर अपने बेटे को दे दिया, उस बेटे ने तुरंत जो पैसा मिला उस पैसे में, उसको बेच दिया, सब को पैसा नामे में कंवर्ट करके, ठैलिया में अगदे के उपर लात के, बाइबल बताती है, दूर देश को चला गया, क्यों? यहां पिता जी की नजर ना पड और बाइबल में यह लिखा हुआ है कि वहां उसने कुकर्म में अरे पैसा मिला है, किसको इतने पैसे मिलते हैं, उससे कोई व्यापार करते हैं, उसके बदले उसने कुकर्म में, बुरे कर्मों में वो पैसा उडा दिया, पैसा खर्च करना मुश्किल काम है क्या? अरे जिन्दगी भर कमाया है हुआ पैसा, छंड भर में आप खो सकते हैं, जुए पे जाईए और सारे पैसा दाओं पर लगा दीजे, ज़्यादा तर बेवकूफों को ये मालूम नहीं होता है, कि हजारों लोग जब पासा फेकते हैं, उसमें एक जीतता है, बाकी सो नौसन इन्यन में हार जाते हैं, पिता जी ने क्यों ऐसा अलाओ किया, कुछ लोग अपने आप चीजों को समझते हैं, कुछ लोग जब तक उनको ठोक करना लगे, तब तक समझ नहीं पाते हैं, क्या हुआ, संपत्ती उड़ गई, उस देश में अकाल भी पड़ गया, भूखे भूखे नंगे, किसी तरह से जाकर, लोगों से उसने याचना की, किसी ने नौकरी नहीं दी, फाइनली, एक आदमी के पास गया, जो सूर पालता था, यहुदी लोग, जिस जानवर से सबसे अधिक घ्रणा करते थे, वो है सूर, मालिक ने कहा, कि अपने पास कोई नोकरी नहीं है, सूर चरा सके, तो सूर चरा लो, सूर चराया उसने, मुद्रिप्रदेश, उतरपरदेश, राजस्थान में, मैदन में एक प्रकार की फली लगती है, जिसको आप चबाएं, तो हलके से मुर्च लगती है, यह फली सूरों को खिलाते हैं, उसकी स्थिति ये हो गई कि भूखे मारे सुरों को ये फली जो खिलाई जाती थी उसमें से वो कुछ काना चाता था लेकिन कोई नहीं देता था तब एक दिन बैठ कर उसने कहा कि मैं कैसा मूर्ख हूँ मेरे पिताजी के नौकर पुत्र नहीं पुत्र पुत्रादी नहीं नौकर इतने धनी है उनको इतना धन मिलता है कि खाने के बाद उनको फैंकना पड़ता है और मैं यहां सुरों की फली खाना चाता हूँ वो भी कोई नहीं दे रहा है मैं अपने पिता के पास वापस जाओंगा मेरे प्रिये भाईयों और बहनों यह कहानी प्रभु ने 2000 साल पहले सुनाई थी लेकिन यह मेरी और आपकी कहानी है इश्वर प्रभु ने हमारी स्रिष्टी की इसके बावजूद प्रभु से बलवा करके हम लोग उस छोटे पुत्र के समान प्रभु से दूर है यहां लिखा हुआ है रोमियों की पत्री पहले अध्याए में इस कारण प्रभु ने उनको उनकी द्यर्थ बुद्धी पर छोड़ दिया जिस तरह से इस 2000 साल पहनी की कहानी में पिता ने अपने छोटे बेटे को उसकी व्यर्थ बुद्धी पर छोड़ दिया वैसे ही संसार के सृष्टा ने हम सब को अपनी व्यर्थ बुद्धी पर छोड़ दिया उसके पीछे कारण है कारण क्या था जब फाइनली उसको होश आया तो उसने का एक काम करते हैं मेरे पिता जी बड़े दयालू हैं किसी को खाली हाथ जाने नहीं देते मैं जाके बोलूँगा कि पुत्र का सं तो मैंने खो दिया है मुझे एक नौकर के रूप में रख लीजे तो यदि पिता जी दया करके मुझे एक नौकर के रूप में रख लेंगे तो इतना खान पान को हो जाएगा कि मुझे किसी चीच की कमी नहीं होगी तब वो जो अभी तक मूर्ग था जो इस बात को नहीं जानता था कि उसको जीवन में कितना अनुग्र मिला है उसको आकल आई वो उठा वापस अपने पिता के घर में गया बाइबल में यह लिखा हुआ है कि उसके पिता जी ने दूर से उसको देखा एक बात याद रखें पटे, चित्रे, नंगे, बद्बूदार सुरों के चराने वाले जो धूप में जिसकी चमडी काली हो चुकी है उसको देख के कोई भी आत्मी उसके पास नहीं जा सकता लेकिन प्रभू के वच्चन में लिखा हुआ है कि उसका पिता पिता जी दौड कर गये, उसको गले लगाया, उसके गले पर गर पड़े और उसको इतना चूमा कि पिता जी को फर्भी तृप्ती नहीं हुई मैं और आप होते तो पहले कहते कि बेटे मांदी जी प्यार दिखाना था तो भी हम कहते स्नान करके वापस आओ नहीं पिता जी ने उसको लिप्टा कर उसको चूमा नौकरों से बोला आज्या दी ले जाओ स्नान करवाओ बाल काटो कपड़े पहनाओ सरवोतन कपड़े पहनाओ और इस परिवार का जो स्टेटस है उस जमाने में हर परिवार में लोग रिंग पहनते थे जो कि आज अपन जो सील लगाते हैं का समान होता है उस परिवार को दिखाता है अंगोटी पहनाओ पैरों में जूतियां पहनाओ और इतनो बड़ा फीस्ट करो कि लोग भी याद रखें और ऐसा लिखा हुआ है कि जब बड़ा बेटा जो खेतों पे गया हुआ था जब बाहर आया दूर से ही उसने आवाज सुन ली कि वाँ परे कोई तो बड़ा फीस्ट हो रहा इतना बड़ा फीस्ट पिताजी ने करवाए है इस कहानी को प्रभू ने क्यों सुनाया मेरे और आप के बारे में हम समझ सकें कि मैंने और आप ने प्रभू के द्वारा दी हुई सारी बातों को देखने के बावजूद उस छोटे बेटे के समन प्रभू को त्याग दिया प्रभू ने हमें अपनी व्यर्त बुद्धी पर छोड़ दिया जिससे कि हम समझ सकें कि हम अपने स्वयम की कोशिश से अपने आपको नहीं बचा सकते आज इस कॉंग्रिगेशन में इस सभा में ऐसे कई भाई बेहन हैं जिन्होंने इस बात को समझ कर प्रभू इशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन कर लिया है मैंने आज से बहुत सालों पहले प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया सामनी जो भाई लोग बैठे उधर जो भाई लोग बैठे इन में से कई लोग ने प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया इधर कई बहने बैठे और प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहंड किया है तो बाकी आप मेंसे जो भाई हैं या जो बहन हैं क्यों इस मुक्ति से दूर हैं आज ही प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहंड करें यदि ये बात आपको समझ में नहीं आई तो इस सभा के बाद मैं इहां सामने बैठा रहता हूँ, मेरे पास आईए, मैं आपको डीटियल में सारी बातें समझाओंगा, जिससे कि आप प्रभु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन कर सके, लेकिन जिनों ने ग्रहन कर लिया है, उनको एक बात याद दिलना चाहता मेरे प्रिये भाई, मेरे प्रिये बहन, हम क्या थे? रूमियों की पत्री पहले अध्याय से हम देखते हैं, हम क्या थे? प्रभु ने अपने स्वरूप में हमारी स्रिष्टी की, लेकिन प्रभु को जानने के बावजूद प्रभु से बलवा करके, हम प्रभु से दूर चल प्रदियायों तक पहुचने से पहले, कि हम जो थे उससे प्रभू ने हमको जो बना दिया है, ये मेरी आपकी योगिता नहीं है, प्रभू की करुणा है, इस कारण प्रत्य एक व्यक्ति को, प्रत्य दिन, कम से कम सुबह शाग प्रभू के सामने घुटने टेक कर, प्रभू के सामने ये मानने जलूरी है कि प्रभू मैं कुछ भी नहीं था, आपने मुझे अपनी संतान बनाया, मैं आपका आभारी हूँ प्रभू, और प्रभू मेरी मदद कीजिए, कि जो सर्वेश्वर है, जो सर्वेव्यापी है, उस व्यक्ति को सर्वेव्यापी के रू प्रभु कानगर आप सब के साथ पूर्ण चित्र बना देते हैं, वैसे ही हम लोग पूर्नी चित्र को देख सकेंगे, बल्कि तीसरे चौत्य अध्याय तक पहुँचते पहुचते, पहला अध्याय अभी जितना क्लीर हो, इससे भी ज़्यादा क्लीर हो जाएगा, यह सब प्रिया दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जानसंसी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा, शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाशा में प्रवचन के लिए जगत प् बस, हो गया काम, अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी, इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोचसाहन देता है, जै मसीह की